टुन्नू चिड़ा की पहली पत्नी गंभीर बीमारी के कारण मर जाती है। उसकी एक बेटी रहती है टुनटुनी। वह अभी बहुत छोटी चिड़िया थी। टुन्नू चिड़ा टुनटुनी के लिए दूसरी शादी कर लेता है। टूनी चिड़िया स्वभाव से बहुत ही दुष्ट थी।
तूने अभी तक घर का सारा काम नहीं किया? क्या कर रही है तू? जा, घोंसला बहुत गंदा हो गया है, इसे तू साफ कर ले। अच्छा माँ, मैं अभी झाड़ू लगा देती हूँ। इसके बाद रसोई में जाकर खाना बना लेना।
टुनटुनी बिना कुछ कहे झाड़ू लगाती है और रसोई में जाकर खाना बनाती है। खाना बनाते समय टूनी के हाथ से एक प्लेट गिरकर टूट जाती
अरे कमबख्त, तूने क्या तोड़ा? जब देखो तब कुछ ना कुछ नुकसान करती रहती है।
और वह टुनटुनी चिड़िया को मारने लगती है।
माँ, भूख लगी है, सुबह से कुछ नहीं खाया है, कुछ खाने को दे दो। तुझसे काम तो होता नहीं और दिन भर खाने को मांगती रहती है। जा, जाके नदी से पानी भर ला।
टुनटुनी नदी में पानी भरने के लिए जाती है। वापस आते समय मटका गिर के टूट जाता है। वह डर के मारे माँ के पास नहीं जाती और एक आम के पेड़ पर बैठकर रोने लगती है।
मैं अब माँ के पास नहीं जाऊंगी, वह मुझे बहुत मारती है। अब मैं वहाँ पे वापस कभी नहीं जाऊंगी। माँ, तुम कहाँ चली गई माँ? माँ, तुम वापस आ जाओ।
ऐसा बोलकर टुनटुनी माँ को याद करने लगती है। आम का पेड़ उसकी सारी बातें सुन रहा होता है।
टुनटुनी, तुम दुखी मत हो, मैंने सब तुम्हारी बातों को जान लिया है। तुम मेरे ऊपर ही अपना घोंसला बनाकर रहने लग जाओ और खाने के लिए ये मीठे फल खा लेना।
ऐसा आम का पेड़ कहता है। सुबह हो जाती है और टुनटुनी घोंसला बनाने में लग जाती है। जल्द ही वह अपना सुंदर सा घोंसला बना लेती है और खुशी खुशी आम के पेड़ पर रहने लगती है।
बच्चों, इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि हमें कभी भी हिम्मत नहीं हारनी चाहिए और कठिन परिस्थिति में भी धैर्य रखना चाहिए।